अलो गाईज आज की वीडियो हमारी होने वाली है measurement of length के बारे में तो जैसा कि आपको पता है length एक fundamental physical quantity है और length की measurement के लिए हम generally lab के अंदर physics lab के अंदर हम चार तरह के apparatus यूज करते हैं जिन में से सबसे पहला है meter scale और meter scale small lengths को measure करने के लिए हम generally use करते हैं meter scale की जो least count है वो इन चार apparatus में सबसे ज्यादा होती है यह less accurate device है इन चारों में से इसकी list count होती है 0.1 cm means 1 mm ठीक है उसके बाद हमारे पास device आती है vernier caliper तो vernier caliper जो है यह meter scale से और ज्यादा accurate device है तो इसकी list count जो है वो होती है 0.01 cm means 0.1 mm और यह generally use की जाती है spherical या फिर cylindrical objects जैसे हमारे होते हैं उनकी diameter निकालने के लिए या फिर किसी beaker वगेरा की depth निकालने के लिए भी आप इसका use कर सकते हैं ठीक है उसके बाद हमारे पास next device आती है screw gauge तो यह screw gauge जो है इसकी list count 0.001 cm है यह और दस गुणा ज्यादा accurate device है vernier caliper से ठीक है और इसको generally हम use करते हैं जैसे हमें किसी wire की अगर diameter निकालनी है इसकी मोटाई निकालनी है तो generally हम screw gauge का use करते हैं उसके बाद हमारे पास एक device आती है सफेरो मेंटर तो सफेरो मेंटर जैसे किसी small glass strip की अगर हमें thickness निकालनी है या किसी curved surface की जैसे हम मेरे बास एक mirror है convex mirror है तो convex mirror की अगर मुझे इसकी जो curved surface की radius अगर ग्याद करनी है अगर मुझे पता लगानी है तो मैं सफेरो मेंटर का use करूँ आ ठीक है और सफेरो मेंटर की list count भी कितने होती है 0.001 cm या फिर 0.01 mm इन दोनों की सेम होती है ठीक है तो generally ये चार तरह की devices ही हमारी जो है lab के इंदर use की जाती है measurement of length के लिए तो आज की वीडियो में इतना ही था next वीडियो में हम इनकी list count कैसे निकालते हैं सभी apparatus की उसके बारे में हम detail से समझेंगे thank you have a nice day